Cricket Ki Bamchak is presented by HowZat in association with 5paisa.com.
KL Rahul के Punjab Kings ने रोमांचक मुकाबले में Sunrisers Hyderabad को पाँच रन से हरा दिया। शारजा में खेले गए IPL के सैंतीसवें मुकाबले में हैदराबाद ने टॉस जीता और पंजाब को बल्लेबाजी का न्योता दिया। KL Rahul की अगुवाई वाली पंजाब की शुरुआत बेहद खराब रही। राहुल और मयंक की सलामी जोड़ी जल्द ही पवेलियन लौट गई। किसी तरह एडन मार्करम ने पारी को खींचा। मार्करम ने 27 रन का योगदान दिया और पंजाब की टीम निर्धारित 20 ओवर्स में सात विकेट गंवाकर 125 रन ही बना सकी। हैदराबाद की तरफ से होल्डर ने तीन विकेट चटकाए। उसके बाद लक्ष्य का पीछा करने उतरी SRH 20 ओवर्स में 120 रन ही बना सकी और Punjab Kings को पाँच रन से जीत मिली। PBKS vs SRH के इस रोमांचक मुकाबले में बल्लेबाजों को रन बनाने के लिए काफी मेहनत करनी पड़ी। पूरे मैच में गेंदबाजों का दबदबा रहा, लेकिन बल्लेबाजों के द्वारा कुछ बड़े शॉट्स भी देखने को मिले। आइए नजर डालते हैं मैच की पांच अहम बातों पर। KL Rahul, Mayank Agarwal. Rajasthan Royals के खिलाफ शतकीय साझेदारी करने वाले KL Rahul और Mayank Agarwal का बल्ला खामोश रहा। शारजा की धीमी पिच पर रन बनाना आसान नहीं था। बड़े शॉट्स की चाहत में KL Rahul और Mayank Agarwal ने अपना विकेट गंवा दिया। KL Rahul ने इक्कीस गेंदों में इक्कीस रन की पारी खेली, तीन चौके लगाए। राहुल को Jason Holder ने आउट किया, जबकि Mayank Agarwal पांच रन बनाकर आउट हुए और इन्हें भी Jason Holder ने ही चलता किया। पहले विकेट के लिए दोनों बल्लेबाजों ने मात्र छब्बीस रन की साझेदारी की। मिडिल ऑर्डर। Punjab Kings के मिडिल ऑर्डर में क्रिस गेल, निकोलस पूरन और एडन मार्करम के रूप में तीन तगड़े बल्लेबाज हैं, जो किसी भी गेंदबाजी अटैक की धज्जियां उड़ाने का दमखम रखते हैं। लेकिन शारजा में तीनों बल्लेबाज रन के लिए तरस गए। यूनिवर्स बॉस के नाम से मशहूर क्रिस गेल ने चौदह रन बनाए। मार्करम ने बत्तीस गेंदों में सत्ताईस रन बनाए और टीम के हाईएस्ट स्कोरर रहे, जबकि निकोलस पूरन आठ रन बनाकर चलते बने। यानी कि पंजाब के मिडिल ऑर्डर ने मिलकर उनचास रन का योगदान दिया। Jason Holder. Caribbean allrounder Jason Holder ने गेंद और बल्ले से शानदार प्रदर्शन किया। जब Jason Holder को गेंद थमाई गई तो उन्होंने सबसे पहले Punjab Kings के दोनों ओपनर्स को चलता किया और फिर दीपक हुडा का भी विकेट लिया। SRH के इस ऑलराउंडर ने चार ओवर में उन्नीस रन खर्च कर तीन विकेट अपने नाम किए। होल्डर ने विकेट लेने के अलावा बल्लेबाजों पर लगातार दबाव भी बनाए रखा, जिसका फायदा बाकी गेंदबाजों को मिला। अब बल्लेबाजी की बात आई तो होल्डर यहां भी छा गए। Jason Holder ने पांच छक्कों की मदद से नाबाद सैंतालीस रन बनाए। आखिरी ओवर में टीम को जीत के लिए सत्रह रनों की जरूरत थी, लेकिन होल्डर मैच फिनिश नहीं कर पाए। ऑलराउंड प्रदर्शन के लिए Jason Holder को player of the match award से नवाजा गया। Mohammed Shami. Punjab Kings के तेज गेंदबाज Mohammed Shami ने कमाल की गेंदबाजी की। चार ओवर में एक मेडन सहित चौदह रन देकर दो विकेट अपने नाम किए।
Mohammed Shami ने पहले ही ओवर में David Warner को आउट किया और बड़ी सफलता अपनी टीम को दिलाई। इसके बाद अगले ही ओवर में शमी ने कप्तान Kane Williamson को आउट कर हैदराबाद की कमर तोड़ दी। दूसरा ओवर शमी का मेडन रहा। वो शमी ही थे जिनकी वजह से Punjab Kings को जीत नजर आने लगी, वरना 125 रन को डिफेंड करना किसी भी टीम के लिए आसान नहीं होता है। Ravi Bishnoi, Arshdeep Singh. इस सीजन मौकों के लिए तरस रहे Ravi Bishnoi ने हैदराबाद के खिलाफ सारी कसर पूरी कर दी। बीच के ओवर्स में बिश्नोई ने तीन बल्लेबाजों को आउट किया और अपनी टीम की जीत में बड़ी भूमिका निभाई। रवि के अलावा युवा तेज गेंदबाज Arshdeep Singh की भी तारीफ करनी पड़ेगी। पंजाब की जीत में Arshdeep Singh ने अहम भूमिका निभाई। चार ओवर्स में 22 रन खर्च कर एक विकेट अपने नाम किए। अर्शदीप की गेंदबाजी की सबसे अच्छी बात यह रही कि उन्होंने डेथ में दो ओवर फेंके और एक विकेट लेते हुए सिर्फ नौ रन खर्च किए। बता दें कि अर्शदीप ने राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ पिछले मैच में भी लाजवाब गेंदबाजी की थी। पांच विकेट झटके थे, लेकिन टीम को जीत नहीं दिला सके। ये खबर आपके लिए लिखी अविनाश ने, कैमरे के पीछे दीपक और मैं मेघा। आप देखते रहिए दी Lallantop.